ओम श्री गुरवे नमः। ओम तत्सत। ओम श्री हरि। आध्यात्मिक प्रश्नावली की आज की कड़ी में आप सबका स्वागत है। आज हम दुख के बारे में बात करेंगे। दुख क्या होता है? एक साधारण प्राणी के लिए अगर प्रश्न किया जाए, उससे अगर पूछा जाए कि आपके लिए दुख क्या है, तो वह क्या उत्तर देगा? साधारण तो यही कहेगा, मेरे पास अर्थ नहीं है, शरीर में बहुत कष्ट है, नाना प्रकार के रोग हैं, बहुत सी दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं। जिनकी संतान है वो कहेंगे बच्चा पढ़ाई नहीं करता, सारा दिन फ़ोन से लगा रहता है। बेटी है तो चिंता होगी कि बेटी की शादी नहीं हो रही है। बूढ़े माँ बाप हैं तो उनकी सेवा करनी पड़ती है। यदि कोई जॉइंट फैमिली में रहता है, मान लीजिए संयुक्त परिवार में रहता है, तो वहाँ पे परिवार के सदस्यों में नाना प्रकार के मतविरोध, वाद विवाद चलते रहते हैं। और जहाँ संयुक्त परिवार नहीं भी होता, वहाँ पे भी परिवार के सदस्यों में नाना प्रकार के वाद विवाद, मनोमालिन्य, ये सब चलता ही रहता है। ये सब भी दुख का कारण बन जाता है। फिर अगर इससे थोड़ा सा और आगे बढ़ें तो फिर एक और दुख आता है जिसे कहते हैं कि किसी के देहत्याग करने का दुख, किसी की मृत्यु हो जाने का दुख, वह भी शोक का कारण बनता है। लेकिन दुख की परिभाषा क्या है? दुख है क्या? अगर मैं आपसे पूछूं दुख क्या है, आप मुझे ये मत कहिए कि मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है। वो सब ठीक है, वो सब दुख की परिस्थितियां हैं, लेकिन दुख क्या है? अगर मैं आपसे पूछूं कि दुख क्या है तो आप क्या कहेंगे?
तो मैं अगर इसको थोड़ा सा अपनी दृष्टिकोण से अगर कहूँ तो मैं केवल दुख की एक सीधी सरल परिभाषा ये कहूँगा कि दुख वो है जो आपको अपने लिए नहीं चाहिए। अब चिंता करके देखिए आपको क्या नहीं चाहिए। रोग क्या आपको चाहिए? नहीं, इसलिए रोग दुख है। आप दरिद्र होना चाहते हैं? नहीं, इसलिए दरिद्रता दुख है। आप झगड़े फसाद वाद विवाद में उलझना चाहते हैं? नहीं, इसलिए झगड़ा फसाद वाद विवाद यह दुख बन जाता है। किसी अप्रिय व्यक्ति के साथ आपका अगर रास्ते में चलते हुए उससे भेंट हो जाए, क्या वह आप आज चाहते हैं? तो वह भी नहीं चाहते, तो वह भी दुख है। कोई प्रिय व्यक्ति आपको छोड़कर चला जाए, क्या ऐसा चाहते हैं? तो ऐसा भी नहीं आप चाहते, तो वो भी दुख है। इसलिए दुख की अगर सीधी सहज सरल परिभाषा दी जाए तो दुख वो है जो आपको नहीं चाहिए, किसी भी परिस्थिति में नहीं चाहिए। इसलिए हम दुख को तीन भागों में, देखिए मैं बहुत साधारण भाषा में व्यवहार में व्याख्या करने की कोशिश करूंगा। वैसे तो शास्त्रों में दुख को तीन प्रकार का कहा गया है, आदि भौतिक, आदि दैविक और आध्यात्मिक। लेकिन एक प्राथमिक विचार के लिए, बेसिक डिस्कशन जिसे हम कहते हैं, उसके लिए उन सब परिभाषाओं को अभी छोड़ देते हैं, साधारण सी बात करते हैं। तो दुख तीन प्रकार से हमारे जीवन में आता है। एक होता है इच्छाकृत। इच्छाकृत माने हम चाहते नहीं हैं कि दुख हो, लेकिन हम मन में इतनी इच्छाएं रखते हैं, इतनी आशाएं रखते हैं कि वो आशाएं जब पूर्ण नहीं होती तो हमें दुख मिलता है। तो इच्छा या आशाकृत जो दुख है वह पहला प्रकार का दुख है। दूसरा है दूसरे अन्य व्यक्ति के द्वारा, अन्य व्यक्ति के द्वारा किया हुआ कर्म जो आपको प्रभावित करता है। मान लीजिए किसी ने आपकी निंदा कर दी, किसी ने आपके विषय में झूठ बोल दिया, समाज में ऐसी कुछ बातें कह दी जो सत्य नहीं है, या फिर मान लीजिए आपकी संतान है, उसका व्यवहार आपके मन के अनुकूल नहीं है। अब ये कर्म आपका नहीं है, लेकिन क्योंकि आप अपनी संतान से जुड़े हुए हैं, आपका एक अपना ममत्व बोध है अपनी संतान के ऊपर, तो आप अपनी संतान के व्यवहार से दुख अनुभव करते हैं। ये दुख जो है ये मानसिक दुख है। देखिए, पहला दुख जो है वो शारीरिक हो सकता है, मानसिक भी हो सकता है, लेकिन अधिकतर शारीरिक होता है। और शारीरिक इस संदर्भ में होता है कि आप कुछ करते हैं और उसका इच्छा अनुरूप फल आपको नहीं मिलता। तो कर्म का फल जब आपकी आशा के अनुरूप नहीं होता तब आपको दुख मिलता है। वैसे कर्म शरीर, मन और वाणी तीनों से किया जाता है, लेकिन प्रधानतः हम जब कुछ पाने के लिए कर्म करते हैं तो शरीर के द्वारा ही करते हैं, इसलिए मैंने शरीर के कर्म की बात की है यहाँ पे। और तीसरी प्रकार का दुख है दैवी दुख। दैवी दुख माने जिस दुख के मिलने में आपका प्रत्यक्ष रूप से कोई उसमें योगदान नहीं है। आप सड़क पर चल रहे हैं, फुटपाथ पर ही चल रहे हैं मान लीजिए, और एक गाड़ी का ड्राइवर जो है वो गाड़ी का संतुलन खो देता है, गाड़ी को फुटपाथ पर चढ़ा देता है और आपको ठोकर मार देता है, आपकी हड्डी टूट जाती है और आप तीन महीने के लिए बिस्तर पर शय्याशायी हो जाते हैं। प्लास्टर लगा हुआ है, ऑपरेशन हो गया है, एक प्लेट बिठा दी गई है पैर की हड्डी में, अब जब तक वो ठीक नहीं होगी आप लेटे हुए हैं। अब ये तो आपने चाहा नहीं था, आपने सोचा भी नहीं था, लेकिन ऐसा कुछ हो गया कि आपको यह दुख मिल गया। ये आपके अधिकार में नहीं था, आपके द्वारा किसी किए गए कर्म की वजह से नहीं हुआ, प्रत्यक्ष रूप से ऐसा लगता है। या आप बस में सफ़र कर रहे हैं, बस उलट जाती है, आप ट्रेन से सफ़र कर रहे हैं, ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाता है। ये जो घटनाएँ हैं जिनका पूर्वाभास हमें नहीं हो पाता, पहले से हमें धारणा जिसकी नहीं हो पाती कि ऐसा भी मेरे साथ हो सकता है। इतनी बड़ी घटना नहीं भी हो सकती। मान लीजिए आप बस में चल रहे हैं, किसी ने आपकी जेब काट ली, आपके पर्स चोरी हो गया, तो अब ये तो आपके लिए महान कष्ट का कारण हो गया, क्योंकि उसमें आपके बहुत से पैसे थे, शायद दो तीन क्रेडिट कार्ड भी रहे होंगे, आधार कार्ड वगैरह ये सब भी रहा होगा। कहने का मतलब है प्रत्यक्ष रूप से किसी किए गए कर्म के फलस्वरूप ये आपको दुख मिला है, ऐसा आभास नहीं होता। इसको हम कहते हैं दैव से मिला दुख या अदृष्ट से मिला दुख या भाग्य से मिला हुआ। ये मेरे भाग्य में लिखा हुआ था ऐसा होना। अब दुख की बात मैंने क्यों उठाई? क्योंकि दुख हम सबको जीवन में कभी ना कभी मिलता ही है, लेकिन इस दुख से निपटा कैसे जाए, क्या किया जाए कि हम इस दुख को शांत मन से ग्रहण करने की क्षमता अर्जन कर सकें। देखिए, याद रखिएगा, दुख मिलेगा अवश्य, ये याद रखिएगा। दुख का ना मिलना यह लक्षण ठीक नहीं होता। एक, एक थ्योरी है जिसे कहते हैं rubber band theory. Rubber band theory माने क्या है कि आप रबर बैंड को खींचिए, खींचते रहिए, खींचते रहिए, खींचते रहिए, खींचते रहिए, तब तक खींचिए जब तक वो और खींच नहीं सकता, और उसके बाद उसको छोड़ दीजिए। वो जितना खींचा हुआ होगा उतनी ज़ोर से वो आपकी दूसरे हाथ की उंगली पर आघात करेगा, उतना ही दर्द आपको ज़्यादा होगा, उतना ही कष्ट आपको ज़्यादा होगा। तो अगर बहुत समय से दुख नहीं मिला है, इसका मतलब दुख का रबर बैंड जो है वो अभी तक खींच रहा है, ये आने वाला है। देखिए, सुख और दुख हमारे जीवन में ऊपर नीचे ऊपर नीचे ये हमेशा चलते रहेंगे। कोई दुख सर्वदा के लिए नहीं रहेगा, कोई सुख सर्वदा के लिए नहीं रहेगा। इसलिए दुख का ना मिलना, इसका अर्थ ये नहीं है कि दुख नहीं मिलेगा। इसका अर्थ ये है कि जितना सुख अभी ऊपर जा रहा है उतना ही वो नीचे आएगा। तो समझदार आदमी क्या करता है कि सुख में बहुत ज़्यादा आनंदित नहीं होता और दुख में बहुत ज़्यादा हाय हाय नहीं करता। देखिए, जहाँ इच्छा है वहाँ दो भाव अवश्य रहेंगे। एक भय। क्यों? क्योंकि इच्छा की पूर्ति होने पर जो मिला है उसके खो जाने का भय रहता है। और दूसरा है क्रोध। इच्छा की पूर्ति ना होने पर मन में जो भाव उत्पन्न होता है वो है क्रोध। इसलिए इच्छा के साथ साथ भय और क्रोध सर्वदा जुड़े रहेंगे। जो मिला उसके खो जाने का भय और जो नहीं मिला उसके ना मिलने से क्रोध। इसलिए समझदार आदमी को चाहिए, समझदार व्यक्ति को चाहिए कि कर्म जो है वो अपने पूर्ण उद्यम के साथ पूरा पुरुषार्थ लगाकर करे और उसका फल जो है वह प्रारब्ध पर छोड़ दे। यानी मुझे जो करना था मैंने किया और फल जो है जो होगा भगवत इच्छा से वही होगा। अगर कोई ऐसा नहीं करता तो याद रखिए आप अपने दुख का बीज स्वयं बो रहे हैं। लेकिन दुख आपको नहीं चाहिए, ये याद रखिएगा। इसलिए सकाम कर्म, फल की इच्छा पाने के मनोभाव से जो कर्म किया जाता है वो अंत में कभी ना कभी दुख का कारण अवश्य बनेगा।
दूसरी बात, जो दुख किसी अन्य व्यक्ति की वजह से आपको मिलता है, किसी और के कारण मिलता है, आपके दोस्तों में मान लीजिए किसी ने रटा दिया, अरे ये तो बहुत कंजूस आदमी है, पैसा ही नहीं खर्च करता कभी। बात सत्य नहीं है, लेकिन रटा, आप तो जानते हैं आजकल किसी के बारे में भी कुछ अपप्रचार करना हो तो उसको फैलाना आजकल कितना सहज सरल हो गया है। एक जने को बताने की बात है, वह दूसरे को थोड़ा सा और मिर्च मसाला लगा के बताएगा, दूसरा तीसरे को और मिर्च मसाला लगा के बताएगा, और जब तक ये दस लोगों में बात फैलेगी तब तक ये क्या आकार धारण करेगी इसका कोई ठीक नहीं है, इसकी कोई स्थिरता नहीं है। इसलिए कहा जाता है ना कि झूठ के एक सौ पाँव होते हैं, जो बहुत जल्दी जो है एक जगह से दूसरी जगह जाने में समर्थ होते हैं। तो आपके बारे में जो अपप्रचार किया गया उससे कैसे निपटा जाए? देखिए, कई जगह ऐसा होता है कि इसके कारण से बहुतों की क्षति हो जाती है। मान लीजिए किसी ने झूठ बोला और किसी की नौकरी चली गई। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे? आप ऐसी परिस्थिति में पड़ गए हैं जिसका कोई प्रतिकार शायद ना हो। लेकिन यहाँ एक बात स्मरण रखने की आवश्यकता है कि झूठ सर्वदा के लिए उसका अस्तित्व नहीं रहेगा, कभी ना कभी वो मिथ्या के रूप में प्रकाशित हो ही जाएगा। आप कह सकते हैं कि जब तक वो झूठ साबित होगा तब तक तो बहुत देर हो चुकी होगी। हाँ, कई बार ऐसा होता है, इसमें मैं, इसमें मेरी, मेरा कोई संदेह नहीं है। लेकिन जहाँ पे इसका प्रतिकार करने से फल उल्टा हो, कई बार आप अपप्रचार का जब प्रतिकार करना चाहते हैं तो उसका फल जो है वो उल्टा हो जाता है, और आप पर लगाया हुआ या आपके विषय में बोला गया झूठ जो है वो और दृढ़ हो जाता है।
इसलिए शांत मन से इसको समझना। देखिए, यहाँ मैं दो बातें कहता हूँ। अगर किसी ने आपके विषय में कुछ ऐसा कहा है जो सत्य है लेकिन अप्रिय है, मान लीजिए आप कंजूस हैं, मैं कहने के लिए कह रहा हूँ, कोई इसमें कोई व्यक्तिगत कोई इसमें आरोप नहीं है किसी के ऊपर। मान लीजिए कोई कंजूस है, किसी ने यही बात दस जनों के बीच में कही, अरे ये तो बहुत कंजूस है। अगर यह सत्य है तो इसमें कोई बुरा मानने वाली बात तो है नहीं, क्योंकि यह है तो सत्य। और अगर ये मिथ्या है, अगर ये झूठ है, तो फिर इसमें बुरा मानने वाली क्या बात है, क्योंकि यह है तो झूठ। और जिस का अपयश मिथ्या पर आधारित होता है, यानी जिसके बारे में मिथ्या प्रचार किया जाता है, वह एक न एक दिन लोगों के सामने उभर कर आ ही जाता है। सत्य लोगों को पता चल ही जाता है। इसलिए मेरा परामर्श है, देखिए मैं ये नहीं कहता कि यह करना आसान है, यह करना बहुत कठिन है, लेकिन मैं जिन लोगों से इस वीडियो के माध्यम से संपर्क स्थापित करना चाहता हूँ, मैं आशा करता हूँ कि वे अपनी आध्यात्मिक जीवन की उन्नति चाहते हैं। जो अपने आध्यात्मिक जीवन की उन्नति चाहता है उसके लिए मानसिक संताप को सहन करना बहुत आवश्यक है। तपस्या का अर्थ ही है ताप सहन करना, संसार का ताप सहन करना और मानसिक ताप सहन करना, और यश और अपयश, मान प्रतिष्ठा, अपमान, अपयश, इन सबको समान समझकर धैर्य धारण करना, यह बहुत आवश्यक है। तीसरा है दैवी दुख। देखिए, दैवी दुख में आप प्रत्यक्ष रूप से किसी को दोष नहीं दे सकते। हाँ, जिसने किया, जैसे हम गाड़ी के ठोकर मारने की बात कर रहे थे, उसमें आप ड्राइवर को दोष दे सकते हैं, लेकिन आप अपने किसी कर्म के विषय में ऐसा कोई प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं दे सकते कि मैंने यह किया इसलिए मुझे यह दुख मिला है। इसलिए जो दैवी दुख है उसको प्रारब्ध के रूप में ग्रहण करना और उससे विचलित ना होना, यह भी आध्यात्मिक उन्नति का एक प्रधान अंग है। आप जैसा चाहते हैं वैसा सौ में से नब्बे प्रतिशत नहीं होगा। इसलिए कर्म करते समय इसलिए कर्म करते समय पुरुषाकार यानी एफर्ट पूरा होना चाहिए और फल की इच्छा शून्य होनी चाहिए, अर्थात फल को प्रारब्ध पर छोड़ देना चाहिए। अगर मान अपमान, यश अपयश और इन समस्त द्वंद्वों को धैर्यपूर्वक धारण करने की क्षमता कोई अर्जन कर लेता है तो वह बहुत शीघ्र बहुत ऊंचे स्तर को प्राप्त कर लेगा। देखिए, शास्त्रों में कहा गया है प्रतिष्ठा शुकरी विष्ठा, यानी प्रतिष्ठा जो है, यश जो है, वह सुअर की विष्ठा के समान है। और महाजनों का वचन है, साधु संतों का वचन है कि भगवान जब निकट बुलाते हैं तो वे अपमान देते हैं, क्योंकि अपमान देकर वो आपके धैर्य की परीक्षा करते हैं कि आप अपमानित होने पर क्रोध के वश में तो नहीं हो जाते, आप अपमानित होने पर दूसरे का अनिष्ट करने पर उतारू तो नहीं हो जाते। ये सब विषय जो हैं आध्यात्मिक उन्नति के लिए ही कह रहा हूँ। देखिए, साधारण जीवन में बहुत कुछ ऐसा होता है जो साधारण भाव से ही जिनका निपटारा हो जाता है। किसी ने दो गाली दी, उसको दो थप्पड़ लगा दिए, हो गया निपटारा।
लेकिन जिसको आध्यात्मिक उन्नति अपनी करनी है, उसके लिए क्या पथ होना चाहिए, मैं यहाँ उन लोगों के लिए बात कर रहा हूँ। दैवी दुख जो है, प्रियजनों का बिछड़ना, अप्रिय लोगों का मिल जाना, जो कभी सोचा नहीं था ऐसी घटना अपने साथ हो जाना, इन सब विषयों में भगवान की इच्छा, इसी को प्रधान मानना चाहिए। भगवान ने किसी न किसी कारण से मुझे यह समय दिया है। देखिए, जो यथार्थ रूप से आध्यात्मिक जीवन में प्रगति करना चाहता है, जिसने भगवान को पाने का लक्ष्य अपने मन में बना लिया है, उसके लिए भगवान के प्रति निर्भरता, भगवान के दिए हुए प्रत्येक अवस्था परिस्थिति में धैर्य धारण करके आनंद मन से रहना, यह बहुत आवश्यक है। भगवान के दैवी विधान को अगर आप अपने मन में धैर्यपूर्वक ग्रहण करने की क्षमता नहीं रखेंगे तो छोटी-छोटी बातों पर विचलित होकर आप लक्ष्य से भ्रष्ट हो जाएंगे। इसलिए हर विषय में धैर्यपूर्वक कर्म करना, फल की इच्छा से रहित होकर कर्म करना, जिस दुख का प्रतिकार कर्म के द्वारा हो सकता है उसके लिए आप प्राण चेष्टा करना, जिस दुख का प्रतिकार आपके भीतर है, किसी ने दस गाली दे दी और आप मन ही मन उसको पहले तो गाली देंगे, पहले मन ही मन में देंगे, फिर मन की बात मन में तो रहेगी नहीं, आप वाणी से उसका प्रकाश करेंगे, और जो जिसकी धारण करने की क्षमता थोड़ी कम है वो वाद विवाद पे उतर आएगा, मरने मारने पे उतारू हो जाएगा।
अर्थात पहले आपने मन को कलुषित किया, फिर वाणी को कलुषित किया, फिर अपकर्म कर दिया। इसलिए सबसे पहला जो हमारा केंद्र होना चाहिए वो होना चाहिए मन। मन अगर ठीक है तो आप बहुत सी विपत्तियों में हंसते खेलते हुए निकल जाएंगे, और मन अगर चंचल है तो फिर आप अपने लिए दुख के द्वार खोलते चले जाएंगे, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक। इसलिए याद रखिएगा, दुख वो है जो आपको नहीं चाहिए, लेकिन जो आपको नहीं चाहिए वो आपको मिलेगा अवश्य, क्योंकि सुख और दुख प्रत्येक जीव को अपने जीवन में मिलते हैं। और जब ऐसी परिस्थिति आए जहाँ पे आपको दुख मिल रहा हो, तो उस दुख का प्रतिकार क्या हो सकता है, पहले तो यह देखना चाहिए। अगर कर्म के द्वारा उसका प्रतिकार हो सकता है, मान लीजिए आप कुछ कर रहे हैं, एक बार सफलता नहीं मिली, दुख हुआ, लेकिन चलो दूसरी बार पर करके देखा, तीसरी बार कर, जिस दुख का प्रतिकार कर्म के द्वारा हो सकता है उसका प्रतिकार अवश्य करने का प्रयास करना चाहिए। जिस दुख का प्रतिकार आपके भीतर स्वयं है, किसी ने आपका एक बहुत बड़ा अपराध कर दिया, अगर क्षमा नहीं कर पाएंगे तो होगा यह कि यह जो विष है ये आपको भीतर से खोखला कर देगा। क्षमा इसलिए नहीं, क्षमा दो कारणों से करना चाहिए। एक, जिसने किया उसके प्रति दया का भाव रखकर, दूसरा अपने लिए, क्योंकि आप अगर क्षमा नहीं करेंगे तो आप उस दुख के विष को बार बार पिएंगे और अपनी क्षति करेंगे। इसलिए अपने परम हित को देखते हुए क्षमा का व्यवहार करना चाहिए। और दैवी दुख जो है वो भगवान का प्रसाद समझकर ग्रहण करना चाहिए। देखिए, दुख और अमंगल दो अलग-अलग भाव हैं। जिस तरह सुख और मंगल दो अलग-अलग भाव हैं। आपको मद यानी शराब पीने से सुख मिल सकता है, लेकिन वो मंगलकारी नहीं है। और दुख जो मिला है वो कष्ट का कारण हो सकता है, लेकिन वह अमंगलकारी नहीं है। इसलिए इस भेद को समझना बहुत आवश्यक है। मेरे ख्याल से आज काफ़ी हो गया। आपको शायद आज का आ, यह जो भाषण है, अगर मैं इसे कहूँ, थोड़ा अप्रिय भी लग सकता है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये सब भाव जो हैं साधारण जीवन में व्यक्ति इनको अप्लाई करना बहुत कठिन होता है। लोग कहते हैं अरे महात्मा लोग तो बोलते ही रहते हैं, क्या उनको क्या पता। लेकिन जिसको अपने आध्यात्मिक जीवन में उन्नति करनी है, जिसने मन में यह ठाना है कि भगवान को प्राप्त करना है, भगवान का दर्शन करना है, उसके लिए इन सब विषयों को स्मरण रखना और इनको जीवन में अप्लाई करना बहुत आवश्यक है। केवल इतना ही कहूँगा। आज यहीं अंत करते हैं। ओम श्री गुरवे नमः। ओम तत्सत। ओम श्री हरि।